Hello friends, welcome back to my channel. और कैसे हैं आप सब? आशा करते हो आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो ये है मेरा शाम का व्लॉग और शाम को मैं कर रही थी अपने खाना बनाने की तैयारी। तो यहाँ मैं चटनी बना रही थी और प्लान कर रही थी कि मैं ना पकौड़े बनाऊँगी, बट अभी उसके लिए ना बहुत ज़्यादा देर हो चुकी थी। सोचने ही सोचने में ऐसे दिन चला गया था, तो फिर सोचा कि रहने दिया जाए। तो मैं ना अभी चटनी बना के ज़रूर रखूँगी क्योंकि एक दिन में तो सारे काम पॉसिबल मेरे लिए बिल्कुल भी नहीं है, तो मैं पहले ही करके रख लूँगी। तो फ़िलहाल तो मैं रात के खाने के लिए आटा गूँथूँगी और सब्ज़ी यहाँ मेरी है ना चने की बनी हुई है, तो उसी से खाने वाले हैं। चटनी मैं इसलिए सोच ली थी कि धनिया बहुत ज़्यादा रखा हुआ था, तो कुछ तो सब्जी में थोड़े टाइम से यूज़ चल रहा था, लेकिन अभी मुझे लगा कि ये धनिया है ना अब ज़्यादा टाइम चलेगा नहीं और ख़राब हो जाएगा, तो क्यों ना इसकी चटनी बना लेती हूँ। और मैंने इसमें धनिया बहुत ज़्यादा था और मैंने ना हरी मिर्च थोड़ी कम ली, तो ये थोड़ी सी तीखी कम ही बनी। लेकिन है ना मुझे ऐसा लगता है कि जो चटनी का काम है ना वो बहुत तीखा वाला होना चाहिए, जिससे कि इसको सब्जी की तरह नहीं चटनी की ही तरह खाया जाए। तीखा होगा तो थोड़ा-थोड़ा खाया जाएगा। तो बस मैंने अपने जार में इसे हल्का-हल्का है ना आ, काट लिया है, थोड़ा-थोड़ा काट लिया है। काटना इसलिए क्योंकि जब हम इसको ग्राइंड करते हैं ना तो ये इसको बार-बार खोल के है ना घुमाना पड़ता है, चम्मच से चलाना पड़ता है। अगर इसको इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा सा काट लेना तो एक बार में ही चटनी आराम से बन जाती है। तो इस बार मैंने थोड़े से टमाटर ज़्यादा ले लिए थे, खट्टा सोचा था लेकिन ये टमाटर खट्टे थे ही नहीं। और थोड़ी सी मैंने हरी मिर्च इसमें डाल दी है। तो नमक मैं इसमें जो सफ़ेद नमक होता है वो थोड़ा सा यूज़ करती हूँ और थोड़ा सा मैं काला नमक बाद में ऐड करूँगी। जीरा पाउडर डाल रही हूँ, जबकि मुझे इसमें जीरा डाल देना चाहिए था, बट मैंने जीरा पाउडर इसमें यूज़ कर लिया। थोड़ा सा पानी ले रही हूँ इसमें, आंवला वगैरह हो तो वो भी अच्छा बनता है। और झटपट है ना मेरी चटनी बन गई थी और जार मतलब मुझे बार-बार इसे खोलना नहीं पड़ा। उसको आ, काट के अगर इस तरीके से डालते तो उसमें फंसता भी नहीं है, कई बारी जार के जो ब्लेड है ना उसमें फंस जाता है। पानी मैंने संभाल के थोड़ा सा धो के इसमें डाल लिया है, चटनी में नहीं डाला है। और अगर मैं आटा इसके बाद में गूँथती तो फिर मैं ना आटे में इसको गूँथ लेती। तो अभी मैंने काला नमक इसमें ऐड कर दिया है और पानी मैं नेक्स्ट डे उसका यूज़ कर लूँगी, या तो मैं सब्ज़ी में यूज़ करूँगी या किसी और चीज़ में। तो यहाँ मैंने चने की सब्ज़ी बनाई थी, तो चने मैं निकाल लेती हूँ थोड़े से। तो अभी ठंड इतनी ज़्यादा है तो मैं उसको है ना तवे पे इस तरीके से गर्म कर रही थी, क्योंकि बच्चों को देना है तो ज़्यादा गरम भी नहीं करती हूँ या फिर ज़्यादा गरम वो खा नहीं पाते तो हल्का सा मैंने तवे पे रख के इसको थोड़ा गरम कर लिया है और अपने खाने की तैयारी करेंगे। कल था ऐसा था कि अभी ठंड तो है ही, रात में लग रहा था कि बहुत ज़्यादा मतलब बारिश होने वाली है और हवा चल रही थी तो लगा था कि ठंड बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी तो बच्चों को स्कूल ना भेजूँ या भेजूँ, बट फिर भी मैं ना रात में तैयारियाँ कर ही लेती हूँ। नेक्स्ट डे कैसा मौसम रहता है, क्या है, बच्चों को भेजना है नहीं भेजना है वो बाद में डिसाइड करेंगे। लेकिन जैसे ही मैंने ये सुबह का टाइम है, रात का निकल चुका है, ये सुबह मैंने जैसे ही खिड़की खोल के देखा तो बहुत ज़्यादा तेज़ हवा थी और बारिश हुई थी पूरी रात। तो इस चक्कर में मैंने अरु को है ना उठाया नहीं, स्कूल नहीं भेजा, आ, क्योंकि एक तो उसके हाथ में चोट लगी थी, तो फिर मुझे थोड़ा सा ये था कि कभी हवा के चक्कर में वो ज़्यादा ऐसे बीमार ना पड़ जाए और अभी वो थोड़ी सी रिकवर हुई है तो इस वजह से मैंने उसकी छुट्टी करवा दी थी। बट बच्चों की छुट्टी करवाना ना एक तो इसमें ना बड़ी दिक्कत हो जाती है, बच्चे घर में रहते हैं ना तो बिल्कुल भी काम नहीं हो पाता है। तो देखिए साथ में ही है ना विशु उठ गया था, तो मैं जब भी अपना काम करने लगती हूँ तो ये बीच में आ जाता है, फिर थोड़ा सा टाइम मेरा इसमें चला जाता है। तो मैं ना इसको यहाँ कंबल उड़ा के बिठा देती हूँ और यहीं पे ये अपना दूध वगैरह लेता है। तो अभी मैं ना ठंड में गर्म पानी पी रही हूँ और ये ना बहुत फ़ायदा करता है भाई, गर्म पानी है ना सुबह ज़रूर पी लेना चाहिए। मैं गर्मियों में नहीं पीती हूँ क्योंकि मुझे गर्म पानी सूट बिल्कुल नहीं आता, बट पूरी सर्दियाँ मैंने अच्छे से पिया है। ये मतलब बहुत मुझे ऐसा लगा कि काफ़ी हल्का फ़ील होता है। बट अभी फ़िलहाल मैंने जस्ट स्टार्ट किया है, गर्मियों में मैं बिल्कुल भी नहीं पीती हूँ गर्म पानी, ग्रीन टी लेती हूँ। तो अभी थोड़ा सा सर्दी से बचना है तो बहुत ज़्यादा गर्म तो नहीं, थोड़ा सा गुनगुना पानी ज़रूर पी लेना चाहिए मॉर्निंग में स्पेशली जब आप उठते हैं। तो यहाँ मैं अभी विशु के साथ बैठ गई हूँ, अदरवाइज़ मुझे इतना मतलब मॉर्निंग में टाइम नहीं होता कि मैं थोड़ी देर यहाँ आके बैठ जाऊँ, बट मौसम देख के है ना इतना ज़्यादा हालत ख़राब हो रही थी कि बारिश और हवा देखते हुए। तो अभी क्या है, मैं ना रात में सारी तैयारी कर लेती हूँ, मीन्स कि अरु के सारे कपड़े मैं बाहर रख लेती हूँ, बैग रख लेती हूँ और जो भी लंच बॉक्स वगैरह रहता है वो बिल्कुल टॉप पे रखती हूँ कि बहुत ज़्यादा बर्तनों की आवाज़ ना हो। लेकिन वो अच्छा था कि मैं बहुत जल्दी ना उठ के बाद में उठ के देखा कि बारिश वगैरह हो रही है। लाइट भी नहीं थी, अभी लाइट मेरे यहाँ बिल्कुल नहीं थी, तो ये जो इस तरीके से है ना बल्ब थोड़ा सा ब्लिंक करना शुरू हो जाएगा तो मेरी है ना पूरी वीडियो ख़राब हो रही थी। तो सब्ज़ी मैं रात में ही चॉप करके रख लेती हूँ, आलू को काट के नहीं रखते हैं तो ये मैं सुबह ही काट के बना रही हूँ। ये सेम की फलियाँ हैं, सेम है, तो इसको छोंक रही हूँ। और वीडियो की क्वालिटी भी उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं आ रही है क्योंकि मैंने एक ही बल्ब जलाया हुआ था और ये भी बाद में बहुत ज़्यादा डिम डिम होता जा रहा था। साथ में मैंने चाय रखी है तो चाय बनाऊँगी। टाइम पे इस वक्त है ना मेरा ध्यान बिल्कुल नहीं जाता है कि टाइम कितना चल रहा है। मैं जितने बजे उठती हूँ उतने ही बजे अपना काम जो है शुरू कर देती हूँ, क्योंकि टाइम फ़िक्स है। मेरे हस्बैंड को तो जाना ही जाना है, सर्दी हो या बारिश हो, कैसा भी टाइम हो, वो तो ऑफिस जाएंगे ही। बस बच्चों की मैंने छुट्टी करवा ली थी और दोनों के ही करवाई, क्योंकि आ, मैं बीशू को भी नहीं भेजना चाह रही थी कि मैं उसको भेजूँगी, क्योंकि वो अक्सर है ना कैप नहीं पहनता है तो वो कैप उतार देता है। तो मुझे लगता है बहुत सारे बच्चे स्कूल नहीं जा रहे होंगे, ठंड इतनी ज़्यादा थी। तो सब्ज़ी मैंने बना ली है, मसाला मैं है ना सुबह मतलब ऐसे ही बना के रखती हूँ, बहुत सारा अपना है ना टाइम भी बच जाता है। बहुत अलग अलग मसाले यूज़ करो तो एक ही मसाला मैं यूज़ कर लेती हूँ। और यहाँ मेरी है ना सब्ज़ी धीरे धीरे बन चुकी है, तो मैं हस्बैंड का लंच पैक कर दूँगी। तो खाने के लिए भी मैंने लगा लिया है और चाय मैं दोनों की छान लूँगी, मैं भी चाय पी लूँगी। और कई बारी जब अरु को स्कूल भेजती हूँ तो मैं उस टाइम पे पी लेती हूँ, क्योंकि थोड़ा सा टाइम रहता है जब मैं आ, क्योंकि जल्दी उठती हूँ तो वो उसको पूरा रेडी वेडी कर देती हूँ, बस थोड़ा सा वेट करना होता है तो मैं उतनी देर बैठ जाती हूँ। अपनी सब्ज़ी वगैरह जैसे छोंक दिया तो थोड़ी देर बैठना होता है। बट फ़िलहाल यहाँ पे ऐसा था कि हस्बैंड को भेजने के बाद ही मैंने अपनी चाय पी थी। तो वही है, जितना लेट होते जाते हैं ना उठने में, या तो उस हिसाब से काम चलता है, काम भी उतना ही लेट होता है। हालांकि बहुत टाइम पे मैं उन्हें ऑफिस भेज देती हूँ, सारा लंच वगैरह पैक कर देती हूँ, बट खुद के लिए उतना टाइम नहीं निकल पाता है कि आराम से आप बैठ के चाय पियो। क्योंकि देखो अभी मैंने चाय लेके जैसे ही बैठी हूँ तो दो बार तीन बार मैं ऐसे ही उठी हूँ और बार बार चाय को गर्म करती रही हूँ, क्योंकि पहले विशु का कुछ काम आ गया था, देन उसके बाद अरु उठ के आई है तो फिर उसको मैंने है ना दूध चौकोज़ वगैरह दिए। तो जब आ, काम तो बहुत होते हैं और काम हो नहीं पाते जब बच्चे घर में होते हैं। बच्चे जब घर में होते हैं तो उनके काम सबसे ज़्यादा रहते हैं, अपने काम ना सिर्फ उतने हो पाते हैं जितना आपको बाहर नज़र आ रहा है। बस आप चलते फिरते इतना काम कर पाते हैं। तो इनकी छुट्टी कराने से है ना बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। ये स्कूल चले जाते हैं तो बहुत फ्री होके काम करते हैं, कुछ एक्स्ट्रा काम कर लेते हैं, थोड़ा सा रिलैक्स का टाइम मिल जाता है। ये घर पे थे तो मुझे बिल्कुल भी पता नहीं चला कि क्या टाइम चल रहा है, कितना टाइम हो गया है। सिर्फ खेल रहे हैं, टीवी की डिमांड करते हैं, फिर कुछ खाने की डिमांड करते हैं, तो उसी में सारा टाइम निकल जाता है। तो मैं यहाँ इनको बोल रही थी कि पहले मुझे है ना घर को क्लीन करने दो और देन उसके बाद मैं तुम लोगों के है ना कुछ बना दूँगी। और इस टाइम तक मतलब ये सुबह अपना जो हल्का फुल्का नाश्ता करते हैं वो कर ही लेते हैं। तो सुबह ये था कि पहले मैं अपना घर को क्लीन कर दूँ क्योंकि मैं जो आ, मेरी हाउस हेल्पर है उनको बहुत जल्दी बुलाती हूँ। मैं लेट काम नहीं करवाती हूँ और उनको लेट होता है कुछ रहता है तो फिर मैं खुद ही काम कर लेती हूँ। तो उनके आने से पहले या उनके साथ साथ मैं अपने घर को समेटती रहती हूँ। तो अभी दोनों कमरों की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है और ठीक कर दूँगी, लेकिन बच्चे घर पे हैं तो ये फिर से वैसा ही घर कर देंगे। बट एक बार खुद की सेटिस्फेक्शन के लिए तो घर को क्लीन कर ही देती हूँ कि एटलीस्ट बिस्तर वगैरह फ़ोल्ड हो जाए। हर वक्त मुझे बिस्तर इस तरीके से पड़े रहते हैं तो बिल्कुल अच्छे नहीं लगते हैं। मैं कंबल वगैरह बिल्कुल बिखेर के नहीं रखती हूँ। जब ये दिन में सोते हैं तभी फैलते हैं कंबल वगैरह। तो बस यहाँ पे मेरा है ना ये वाला वॉल है बहुत ज़्यादा ख़राब है, तो यहाँ मैंने ये हैंगिंग वाला टांग दिया तो थोड़ा सा अच्छा लग रहा था। तो बस उसके बाद मैं किचन में आई थी, देन उसके पहले मैं अब है ना किचन को क्लीन कर लूँगी और देन उसके बाद मैं अपने जो है बच्चों के लिए ना कुछ बनाऊँगी, क्योंकि सुबह थोड़ा सा ना किचन मैसी हो जाता है और मुझे इतने फैले हुए किचन में या गंदे में ना दोबारा काम करने की इच्छा नहीं होती है। स्लैब के ऊपर बहुत ज़्यादा आटा या कोई सब्ज़ी वैसे पड़ी रहती है तो मैं पहले उसे क्लीन करती हूँ, फिर उसके बाद झाड़ू वगैरह लगेगी, देन उसके बाद ही सारे काम होएँगे। तो बस यहाँ पे बच्चे जब तक घर में हैं तो फिर मैंने सोचा था कि मैं आपके साथ है ना इस वीडियो में शेयर करूँगी कुछ अलग, कुछ मोटिवेशनल क्लीनिंग वगैरह, बट वो मैं बना ही नहीं पाई। तो इतना ही व्लॉग मैं है ना सोचा कि आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ, क्योंकि अभी ये काफ़ी रोक के रखती तो थोड़ा सा लंबा हो जाता। तो इस दिन तो मैं कुछ भी काम नहीं कर पाई थी, तो बस इतना ही हो पाया था कि बच्चों के लिए जो हो रहा था, जैसे कि ये पास्ता मैंने रात में निकाल के रखा था कि अरु को लंच बॉक्स में दूंगी, बट वो नहीं गई है तो ये है ना मैं अब बना के दे दूँगी। वाइट सॉस पास्ता है, मेयोनीज़ वगैरह डाल कर के बनाती हूँ, तो ये बच्चों को बहुत पसंद आया। और ये मैंने ना अपनी भाभी से सीखा। मैं क्या करती थी, मैं ना टमाटर, जैसे प्याज नहीं खाती तो मैं टमाटर का यूज़ कर लेती थी, मेयोनीज़ का यूज़ करती थी, लेकिन बनाने के बाद उतार लिया और देन मेयोनीज़ मिला लिया। बट इसमें क्या है ना, जैसे मेयोनीज़ डालने के बाद ना थोड़ा सा गर्म पानी जो साथ में ये बॉयल हुआ था, बस वही, बहुत इसका पूरा पानी यूज़ नहीं करना है, एक दो चम्मच ही डालने हैं, जिससे कि वो मेयोनीज़ थोड़ी सी मेल्ट हो जाए और अपने हिसाब से जितना उनको क्रीमी खाना है वैसा बना दो। और ये बहुत यम्मी बनता है, मुझे खुद को ये इतना ज़्यादा पसंद आया ना, जबकि मुझे पास्ता उतना ज़्यादा पसंद नहीं है। तो बस अभी फ़िलहाल ये दिन तो चला गया था बच्चों की सेवा पानी में ही। और यहाँ मैंने म्याऊनी बना दिया था तो उनको अपना जो है उनका ब्रेकफास्ट करवा दिया, देन उसके बाद फिर से लंच की बारी आ जाएगी। तो इस वजह से फिर मैंने अपने है ना वीडियो को भी यहीं तक एंड कर दिया था क्योंकि लाइट भी नहीं थी और बहुत ज़्यादा ब्लिंक कर रही है। देखो लाइट बहुत ज़्यादा बेकार चल रही थी, तो लाइट नहीं होती ना तो ऐसा लगता है जैसे हम लोग लाइट से ही चल रहे थे। <laughs> तो कुछ काम करने की इच्छा नहीं होती है। तो इसी के साथ अपने वीडियो का भी एंड करती हूँ। व्लॉग पसंद आए तो इसे लाइक करना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मैं अपने नेक्स्ट व्लॉग में मिलूँगी कुछ अच्छे से क्लीनिंग के साथ में, कुछ मोटिवेशनल आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। बट अभी फ़िलहाल के लिए इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thanks for watching. Bye.